Hello friends, welcome back my YouTube channel Uma Verma blog. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक न्यू वीडियो लेकर फिर से हाजिर हूँ। तो आई होप आपको अच्छी लगेगी फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, काशी के पंडित जी कहते हैं, कोहरा अर्थात कद्दू, नारियल कुछ ऐसे फल हैं जो स्नातक धर्म के साथ पूजा में बलि का प्रतिरूप होते हैं। यानी कद्दू और भी कई नाम से जाना जाता है, जैसे कहीं काशी फल कहा जाता है, कहीं कोहरा कहा जाता है, कहीं मखना। फ्रेंड्स, हर जगह किसी न किसी नाम से कहा जाता है। फ्रेंड्स, इसके साथ कई तरह पौराणिक कथाओं भी जुड़ी हैं। वहीं आयुर्वेद में इसे औषधि फल का महत्व दिया गया है। बहुत तरह की विशेषताएं वाली इस सब्जी को एक विशेष दिन दिया गया है। उनतीस सितंबर को विश्व कोहरा दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स, खासकर छत्तीसगढ़ के कई इलाकों में कोहरा को बेहद सम्मान से देखा जाता है। खासकर बस्तर के गांव में कोहरा विशेष रूप से लगाया जाता है। ग्रामीण अपने खेतों में या फिर अपने घर में मिछान बनाकर कोहरा रोपते हैं। कोहरा का आमतौर पर सब्जी के लिए उपजाया जाता है, लेकिन इसके कई व्यवसाय उपयोग हैं। बहुत सारे घर की छत या पेड़ की लती पर आपको कद्दू नजर आ जाएगा। बहुत सारे घरों में महिलाएं कद्दू को नहीं काटती हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए पुरुष सदस्य की मदद ली जाती है और उससे कद्दू को कटवाती हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे यहाँ तो कुछ है नहीं, हर कोई काट लेता है फ्रेंड्स, पर कई जगहों पे ऐसा होता है, तो वही मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। कहते हैं पहले पुरुष कद्दू को काटते हैं, फिर उसे दो भाग टुकड़ा करते हैं, फिर महिलाएं उसे सब्जी के लिए काटती हैं। क्या ये आप जानते हैं कि ऐसा क्यों करती हैं? क्योंकि महिलाएं कद्दू काटने से बचती हैं। देश के कई हिस्सों में ऐसे लोक मान्यता है, महिलाएं कद्दू को या काशी फल को, कोहरा को अपने बड़े बेटे जैसे समझती हैं, इसलिए उसे काटने से बचती हैं। हिंदू समुदायों में कोहरा का विशेष महत्व है। कई धार्मिक अनुष्ठानों में यहाँ पशु बलि दी जाती है, वहाँ कद्दू को पशु बलि मानते हैं। पशु बलि मानते हुए इसकी बलि दी जाती है। और एक मान्यता ये भी है, कोहरा को बड़े पुत्र जैसा माना जाता है। छत्तीसगढ़ समेत कई राज्यों में आदिवासी समुदाय महिलाओं को कद्दू काटने के बारे में सोचा भी नहीं जाता है। किसी महिला को आज तक कद्दू काटने अक्सर अपने बड़े बेटे की बलि देने के बराबर हो जाता है। इसलिए यहाँ की महिलाएँ कद्दू काटने से पहले पुरुष से दो टुकड़े करवाती हैं, फिर सब्ज़ी बनाने के लिए उन टुकड़ों का काटकर सब्ज़ी बनाती हैं। तो फ्रेंड्स, पंडित दयानंद जी कहते हैं कि कोहरा, कद्दू, नारियल कुछ ऐसे फल हैं जो स्नात्मक धर्म में बलि के लिए यूज़ होते हैं। स्नातक धर्म स्त्री सीज़न करती हैं, ना कि संधान करती हैं, जन्म देती हैं और देश के कई जगह कद्दू को अकेला नहीं काटा जाता है। दो कद्दू को साथ काटा जाता है या फिर अन्य सब्ज़ी को साथ में रखा जाता है, जैसे कई घरों में नींबू, आलू या मिर्च रखा जाता है। तो फ्रेंड्स, यही कारण है कि महिला कद्दू को नहीं काटती हैं और पुरुष से कटवाती हैं, उसके बाद वो उसको सब्ज़ी का प्रयोग में लाती हैं। तो फ्रेंड्स, कद्दू होती है ये चीज़, क्योंकि जब मेरा बेटे का व्रत हुआ था तो वन ईयर मैंने भी इस सब्ज़ी को ना काटा था और ना ही खाया था। इसको सच में बलि के रूप में माना जाता है। तो इस बात से मैं भी एग्री करती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आ, आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, बताना कि आपके मतलब कद्दू को किस नाम से जाना जाता है। मेरे यहाँ तो कद्दू को कद्दू ही बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना।
Hai, tate, dadai, donana.
Bye bye, take care, मिलती हूँ न्यू न्यू वीडियो में।
Bye bye. Tente, ninyo, ninyo, ninyo.
Bye bye.
Bye bye. For.